वेलकम फ्रेंड एक बाफ फिर स्वागत है आपका स्टेडी हाइट्स पर मैं हूं कियस्तोंगर दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे इगनु के एक इंपॉर्डेंट टॉपिक पर जैसा कि आप सभी जानते हैं अगर आप इगनु में एडमिशन ले चुके हैं तो उसके बाद काफी सारे स्टोडेंट से मिश्टेक्स हो जाती हैं उनके नाम के अंदर उनके फादर नेम में उनके सरनेम में या फिर उनके एडर्स में तो उन सबी को हम correct कैसे करें, change कैसे करें, आज वो हम इस वीडियो में जानेंगे तो इसके लिए आपको मैं लेके चलता हूँ student.addda की website पर अभी आप student.addda की official website पर है इस website पर मैंने एक article लिखा है इसी topic पर कि किस तरह से आपको अपने name में, surname में, middle name में या फिर address में changes किस तरह से करने हैं यह वो article है जो अभी आपकी screen पर है इस article में मैंने आख सारी चीजे detail में बताई हुई है कि किस तरह से आपको इसमें changes करने होंगे और इस article का link में आपको इस video के description में दे दूँगा so simply आपको यहाँ पर now correction changes in your ignore degree is possible पर click करना है click करने के बाद यह article आपके सामने आ जाएगा इस article में आपको यहाँ पर detail मगरा पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं simply यहाँ पर मैंने एक link दिया हुआ है जहाँ लिखा हुआ है first of all you have to click on this link आपको इस link पर click करना होगा इस link पर click करने के बाद आपके सामने इगनू का official notification होगा जिस notification में सारी instructions बताए गए हैं और यह भी बताया गया है कि आपको नाम change करवाने के लिए या address change करवाने के लिए क्या fees देनी होगी और कौन कौन से student इन्हें change करवा सकते हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर notification में लिखा गया है कि 31st Convocation के बाद के जो student हैं अगर वो अपना कुछ भी चीज़ चेंज करवाना चाहते हैं नाम या address में से तो उसके लिए उन्हें 500 रुपे fees देनी होगी और जो old student हैं जो first से लेके 30 Convocation के अंदर उन्हें अपनी degree complete की है या diploma कुछ भी complete किया है एकनों से तो उसके लिए उन्हें 15.00 रुपे fees देनी होगी यह तो हुई fees की बात अब हम चलते हैं यहाँ पर नीचे यहाँ पर जो guidelines हैं उन्हें revised किया गया है यानि guidelines को दुबारा से issue किया गया है वो guidelines भी आप एक बार जरूर देख लिनी चाहिए इन guidelines में सबसे पहले number पर दे रखा है कि आपको आप यहाँ पर minor correction in spelling of the student name, father name, guardian name यानि कि छोटी सी कोई भी spelling mistake अगर आपके नाम के अंदर है आपके father name में है या guardian name में है तो उसको आप change कर सकते हैं second है change in full name आप अपने पूरे नाम में भी बदलाव कर सकते हैं third है change in first, middle, last name यानि कि अगर आपका surname या आपका last name या first name में कोई problem है, spelling mistake है या गल्त है तो आप उसे change कर पाएंगे fourth है addition or deletion of surname यानि अगर आपके surname को आप हटाना चाते हैं या add करना चाते हैं तो वो भी इस form के तुरू आप कर सकते हैं fifth number पर है change in surname after marriage ये उनके लिए है जो female candidate साधी के बाद उनका surname change हो जाता है तो वो अपना surname भी इस form के थूरू change कर सकते हैं and sixth number पर है change in address अगर आपके address में कोई बदलाव आपको करना है या आप जिस address पर रहते थे वो address आपका change हो गया है तो वो भी आप इस form को fill करने के बाद change करवा सकते हैं so यह important instructions बाकी instructions और भी है उन्हें भी आप carefully पढ़ें और यहापर third number पर जो instruction है वो भी काफी important instruction है क्योंकि इसमें आपको बताया गया है कि आपको अगर अपने name की spelling में कोई changes करवाने है तो उसके लिए क्या document की requirement होगी तो यहाँ पर इसमें जो document दे रखा है हो है self-attested copy of 10th certificate issued by recognized board of education slash athercard यानि आपके 10th class के certificate की copy यहाँ पर आपको लगानी होगी अगर आप अपने नाम में father name में ये guardian name में कोई भी spelling का mistake ठीक करवाना चाहते हैं उसके बाद second number पर है change in full name मगर आप पूरे नाम में बदलाव करना चाहते हैं तो उसके लिए जो document requirement है वो भी यहाँ पर दी गई है आपको यहाँ पर newspaper की original cutting लगानी होगी यानि कि आपको एक newspaper में advertisement देना होगा और उसकी cutting को आपको यहाँ पर लगाना होगा इसी तरह से यहाँ पर सभी चीजों के लिए documents बताए गए हैं कि आपको किस चीज के लिए क्या document लगाना होगा तो आप इसको carefully पढ़ लें क्यूंकि मैं सारी बात अगर आपको बताऊंगो तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी इसलिए यह notification आप जो मैंने link बताया था उसपे click करके देख सकते हैं और सारी चीज़े detail में पढ़ सकते हैं उसके बाद आते हैं हम application form पर यहां पर आपको मिलेगा तीसरे page पर application form यहां लिखा हुआ application form for correction, change in name, etc यानि कि यह application form अगर आप फिल करेंगे तो जो भी चीज़ आप change करवाने चाहते हैं वो आपकी easily change हो जाएगी यहां पर bracket में दिया भी हुआ है guideline are given over leaf, please go through them carefully before filling up the form, यानि कि form को बढ़ने से परे guideline को अप अच्छी तरह पढ़ लें जो कि अभी मैंने आपको बताया था, जैन उसके बाद आपको यहां पर अपना name डालना है, program code डालना है, enrollment number डालना है, address डालना है, email ID, phone number यह सबी details जो composite detail है, यह आपको डालनी होगी, fifth number पर है month और year of completion of program, यानि जिस month और year में आपकी degree या certificate program कुछ भी complete हुआ है, उसका आपको month और year यहां पर डालना होगा, तो यह सारे points आप carefully पढ़के उन्हें fill कर लें, उसके बाद साथवे number पर जो point है, हो काफी important है, यहां पर ही आपको वो student name, father name, guardian name, तो आपको यहां पर जहां लिखा हुआ है, name reflected in grade card, इस वाले option में आपको नीचे यहां पर अपना name भरना होगा, जो आपका grade card में है, जो आपका गलत है, वो आपको यहां पर भरना होगा, उसके बाद इसी के सामने दे रखा है, correct name in block letter, यानि कि जो आप नाम actual मे fill करना होगा, वो भी capital letter के अंदर, उसके बाद B point में आप पर दिया है, change in full name, मगर आप पूरे नाम में बदलाव करना चाहते हैं, तो आपको इस option में उसे fill करना होगा, यहां पर आपको वो name भरना होगा, जो फिलाल आपके grade card में, डिगरी में mention है, उसके बाद इसी के सामन में आपको मिलेगा, change in first, middle or last name, अगर आप first, middle, last name में change करना चाहते हैं, तो आपको यह column बना है, अगर आप कुछ चीज एड या डिलीट करना चाहते हैं, तो आपको D point बना है, अगर आप surname चेंज करना चाहते हैं after marriage, तो आपको E point बना है, then आपको अगर address में कोई change करना है तो आपको F point को fill करना होगा तो इसी तरीके से आपको वो सभी point fill करने है जो भी आप यहाँ पर बदलाव करवाना चाहते हैं जो आप नहीं करवाना चाहते हैं उसको आप blank छोड़ सकते हैं ज़र उसके बाद आठवे number पर है fees यहाँ पर आपको जो fees देनी होगी वो demand draft के थुरू देनी होगी यानि आपको DD बरवाना होगा किसी भी bank से और यहाँ पर आपको उसका DD number fill करना होगा जो आपको DD पर mention होगा और DD की date आपको डालनी होगी और जिस bank से आपका DD बना है उस bank का नाम आपको यहाँ पर डालना होगा जैन उसके बाद जो amount आपका है वो आपको यहाँ फिल करना है जैन उसके बाद आपको यहाँ पर signature करने होगे अपने और नीचे यहाँ पर date डालनी होगी और जो भी document आप यहाँ पर attach कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर लिखना होगा जार उसके बाद यह form complete करने के बाद आपको इस form को registrar SCD IGNU मैदानगडी New Delhi 21068 पर send करना होगा by post आप इसको send कर सकते हैं या फिर आप IGNU मैदानगडी विजिट करके भी इसको submit कर सकते हैं यह form simply आप download करके print निकल वालें इसका और उसके बाद fill करने के बाद इसके साथ जो documents आपके require हैं वो document लगाएं और आप इसे by speed post या मैदानगडी जाकर submit करें उसके बाद 15 to 20 days के अंदर आपके नाम, address या surname जिसको भी आपने change करवाया है उसमें changes आपको देखने को मिल जाएंगे So I hope ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी So please चैनल को subscribe जरू करें वीडियो को like करें ना बूलें मैं मिलूँगा आपसे next वीडियो में एक नई topic के साथ तब तक अपना ध्यान रखें Thank you so much for watching